नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है Earth and Space YouTube चानल पर आज की इस वीडियो में हम चंदरायान 2 से जुड़े आपके सभी सवालों के जवाब देंगे पर इससे पहले अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल के आइकॉन पर भ चंदरायान 2 से जुड़े ऐसे बहुत से सवाल है जो भारती अनागरिक सोशल मीडिया पर पूछ रहे हैं उन सभी सवालों का जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे चंदरायान 2 एक स्वदेशी राकेट है इसे इस रोके वैग्यानिकों ने बिना किसी दूसरे देश की मदद के बिना बनाया है चंदरायान 2 को इस तरह से बनाया गया है कि यह चांद के दक्षिनीद रोप पर सेफ लांडिंग करेगा भारत दुनिया का चौथा देश है जो चांद पर सौफ्ट लांडिंग करेगा और इतिहास में ये पहली बार है कि किसी देश ने चांद के दक्षिनीद रोप पर अपना यान भेजा है लांडिंग के बाद चंदरायान से एक रोवर निकलेगा प्रोवर एक चार पहियो वाली रोबोटिक मशीन है जो चांद की सतह पर चलकर कई तरह के एक्स्पेरिमेंट करेगी और इसकी जानकारी इस रोके वैग्यानिकों को भेजेगी चंदरायान 1 को 2009 में लांच किया गया था इसमें नासा ने भी हमारी मदद की थी पर इस बार चंदरायान 2 पूरी तरह स्वदेशी है इसे बनाने में किसी भी देश से मदद नहीं ली गई चंदरायान 1 ने क्राश लांडिंग की थी लेकिन चंदरायान 2 की सेफ लांडिंग है पहला चंद्रायान चल फिर नहीं सकता था पर चंद्रायान दो का रोब चांद की सतह पर गुमेगा और जानकारी एक रट्था करेगा Question No. 3 चंद्रायान दो का काम क्या है? चंद्रायान दो का मुख्य काम चांद पर पानी की अधिक मात्रा में खोज करना है चंद्रमा के दक्षिनी द्रोफ पर बहुत बड़ी पर्चाई दिखाई देती है चंद्रायान एक ने इसी पर्चाई से थोड़ी दूरी पर पानी की खोज की थी लेकिन उस समय पानी के केवल कुछ ही अंश मिले थे और अब चंद्रायान दो वहीं से काम शुरू करेगा जहां पर चंद्रायान एक ने छूड़ा था पानी की खोज के इलावा और भी ऐसे कई सवाल है जिसका पता चंद्रायान दो को लगाना है तो दोस्तों अगर आपको हमारी आज की विडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करना आप मिलेंगे हमारी नेक्स्ट विडियो में